देली के मुखे मंत्री अर्विन केश्रिवाल प्रेस कॉंफरेंस कर रहे हैं क्या कुछ कह रहे हैं वो सुनते हैं जाता और उसकी पढ़ाई बड़ी शामदार होती है और वो निकल के एक डॉक्टर बनता है इंजीनियर बनता है अच्छा बिजनस करता है तो वो अपने परिवार की गरीबी दूर करेगा उसका परिवार अमीर बन जाएगा है की नहीं है अगर बच्चा अच्छा पढ़ लिग गया बच्चा बड़ाओ के डॉक्टर बन गया जैसे कल मैंने 26 जनवरी का भाशन दिया 26 जनवरी के भाशन में मैंने कई उधारन दिये कुषाल गर्ग है जिसके पिता जी प्लमबर है को तो इस पीटाजी 10 12 दे में मैं कि प्रưởng पढसे लेकिन निकलने के बाद आब जब डॉक्टर बनेगा तो 3-4 20 में ओशिरू में जने की कम आएगा के तो उसका परिवार अमीर हो गया देश में सत्रा करोड बच्चे अपने देश में सरकारी स्कूलों में पढ़ते हैं इन मेंसे अगर कुछ चंद स्कूल छोड़ दें जो अच्छे हैं बाकि मोसली सरकारी स्कूलों का देश वर में बहुत बुरा हाल है बहुत बुरा हाल है इन सत्रा करोड बच्चों का भविश्य अंधकार में है इनके माबाप इनको सरकारी स्कूलों में भेजते हैं उनके पास पैसे नहीं है इसलिए भेजते हैं माबाप बहुत गरीब हैं सरकारी स्कूलों में भेजते हैं बच्चों की पढ़ाई नहीं है यह बच्चे भी बड़े हो के गरीबी रह जाएंगे। अगर हम इन सरकारी स्कूलों को दिल्ली के जैसे شांदार बना दे arrive, बहुत अच्छे बना देए। और अगर ये सारे बच्चे को अच्छी शिक्षा देनी चालू कर दे, अगर ये सारे बच्चे बड़े हो कि अच्छे बिजनसमेन, व्यापारी, डॉक्टर, इंजिनियर, वकील बनना शुरू हो जाएं, एक-एक बच्चा अपने अपने परिवार को अमीर बना देगा, और अगर हम अपने सत्रा करोड बच्चों को अच्छे शिक्षा दे दें, तो भारत को अमीर बना सकते हैं, अमरीका अपने हर बच्चे को फ्री में शिक्षा देता है, क्यों देता है? इसलिए नहीं कि अमरीका अमीर देश है, इसलिए देता है, अमरीका अमीर इसलिए बना क् अगर वो हर बच्चे को अच्छी शिक्षा देना बंद कर दे आज अमरीका गरीब देश बन जाएगा इंग्लेंड अपने हर बच्चे को अच्छी शिक्षा देता है डैनमार्क अपने हर बच्चे को अच्छी शिक्षा देता है हर बच्चे को अच्छी शिक्षा देता है इसलिए अमीर है अमीर है इसलिए अपने बच्चों को अच्छी शिक्षा नहीं देते अगर हमें भी अमीर बनना है भारत को भी अमीर बनना है तो हर भारते को अमीर बनना पड़ेगा और अगर हर भारते को अमीर बनाना है चार काम करने पड़ेंगे पहला देश के अंदर जितने सरकारी स्कूल हैं सब को शानदार बनाना पड़ेगा दूसरा धेर सारे नए सरकारी स्कूल खोलने पड़ेंगे तीसरा जितने कच्चे टीचर हैं पूरे देश के अंदर सबको पक्का करना पड़ेगा और बहुत बड़े स्तर पे नई टीचरों की भरती करने बढ़ेगी और चौथा टीचरों की शानदार ट्रेनिंग करानी पड़ेगी, जरूर पड़ेगी तो विदेशों में ट्रेनिंग कराएंगे, इन लोगों की दिल्ली में कराई ही हम लोगों ने, ये चार काम कर देंगे, भारत अमीर देश बन जाएगा, भारत का एक एक अदमी अमीर बन पांच साल में ये काम हो सकता है दिल्ली में हमने पांच साल में सरकारी स्कूल शांदार कर दिया पूरे देश में भी पांच साल में हो सकता है हमको करना आता है आज मैं केंद्र सरकार को यह offer देना चाहता हूँ कि आप हमारी services यूज़ करो ना हम भी तो इसी देश के हैं राजनीती को side रख देते हैं आप हमारी services यूज़ करो हम आप सारे देश के सब लोग मिलके 130 करोड भारते मिलके सारे स्कूलों को मिलके ठीक करेंगे सारी सरकारे मिलके ठीक करेंगे यह हो सकता है और इसको free भी कहना बंद करो, अच्छे शिक्षा देना free भी नहीं है, अपने बच्चों को अच्छे शिक्षा देंगे, एक टाइम का पेट भी काटना, एक टाइम की रोटी भी खानी होना, 130 क्रोड लोग उसके लिए भी तयार है, और दूसरी चीज, सब के लिए अच्छा और मुफ्ध, इलाज का इंतजाम करना पड़िगा, हमने दिली में किया है, पांत साल के अंदर हमने ऐसी व्यवस्था कर दी डिली के अंदर की हर व्यक्ति को दिली के धाइर करोड लोग सारा इलाज मुफ्द है उसका, छोटी से उसको बड़ी, से बिमबड़ी बिमारी सारे हम लगे हूए सेरकारी स्कूलों का भी कबारा करने में लगे हूए जान बूझ के कई सरकारों कba में आता है कई सरकारें जान बूज के सरकारी स्कूलों को कबाड़ा किया जा रहा है ताकि प्राइवेट में बच्चों को बेजना चालो कर दो जान बूज के सरकारी अस्पतालों का कबाड़ा किया जा रहा है सरकारी डिस्पेंसरियों का कबाड़ा किया जा रहा है ताकि प् एस्पताल में भरती है निए इतनी दवाईया लेनी पड़ रीये मेरा पैसे mort with the झाल premiोर्ण के काव है आश्यानु सब्सक्तालाruck क्षान की सब्सक्राइब करे दो तो कहती है भाई हमने तो वो अपना पल्ला जाड रहे हैं इसका मतलब हमने तो तुम जानो तुम्हारा काम जाने हमने तो पांच लाक रुपे का काड़ दे दिया इसका लगो सरकारी से स्पताल ठीक नहीं करना जाते हैं हमें पूरे देश के अंदर अगर दिली के अंदर हर को यह सुरक्षा चक्र मिल सकता है कि उसका सारा इलाज मुफ्त चोटी से चोटी क्रोसिन से लेके बीस लाग चालिस लाग पचास लाग का भी आपरेशन होगा वह भी मुफ्त पूरे देश में भी हो सकता है इसके लिए अपने को खूब बड़े स्थर के ऊपर पूरे अस्पताल खोलने पड़ेंगे सरकारी महला क्लिनिक खोलने पड़ेंगे डिस्पेंसरियां खोलने पड़ेगी एक्सरे की मशीन लगानी पड़ेगी अमराई की मशीन लगानी पड़ेगी अस्पतालों के अंदर टेस्ट का इंतजाम करना पड़ेगा हो सकता है सरकार के पा आदो सारी मशीन वशीन खरीद लो उसके बाद 2,000 रुपे एक आदमी का खर्चा आता है साल का एवरेज ऑसतन पूरे देश में 130 करोड़ लोग हैं धाई लाक करोड़ रुपे में पूरे देश का इलाज हो जाएगा सब को सोचो कितनी बड़ी बात हो जाएगी कितनी बड़ स्वीडन इनमें सबका इलाज मुफ्त है हम भी कर सकते हैं हमें भी करना चाहिए पांच साल में हो सकता है ये भी हमने दिल्ली में किया हमें कर खबरों के निश्पक्ष विसलेशन के लिए सब्सक्राइब करें जनतंत्र टीवी एंड प्रेस्टा बेल आइकन नेवर मिस एन अपडेट